हमारे भारतीय इतिहास में एक आचार्य हुए हैं कुमारिल भट्ट। उनकी कथा बहुत प्रेरणादायक है। वे युवावस्था में जा रहे थे, उनकी ऊपर गर्म पानी गिरा। उन्होंने ऊपर देखा तो महल के छत पर राजकुमारी रो रही थी। उन्होंने राजकुमारी से पूछा, तुम्हारे दुख का कारण क्या है? राजकुमारी ने कहा कि हिंदू धर्म जो प्राय लुप्त हो गया उसकी दशा को देखकर मैं दुखी हो रही हूं। कुमारिल भट्ट ने कहा, मैं वचन देता हूं कि मैं हिंदू धर्म को पुनः जीवित करूंगा। पश्चात उस समय संपूर्ण भारतवर्ष में बौद्ध धर्म फैला हुआ था। वेदों का ज्ञान ही नहीं था किसी के पास। तो कुमारिल भट्ट बौद्ध गुरुकुल में जाकर बौद्ध गुरुओं से शिक्षा प्राप्त की एवं जब बौद्ध दर्शन में निपुण हो गए तो उन्होंने अपने गुरुओं को ही चैलेंज कर दिया। शास्त्रार्थ में उनको परास्त करके और वैदिक शास्त्रों को स्थापित करने लगे। तो बात राजा के सामने गई। राजा ने शास्त्रार्थ का अनुष्ठान कराया और शास्त्रार्थ में कुमारिल भट्ट ने बौद्ध आचार्यों को परास्त कर दिया। बाद में किसी ने ये बात उठाई कि कुमारिल भट्ट यदि अपने सिद्धांत को सिद्ध करना चाहते हैं, पहाड़ से नीचे कूद जाएं। तो कुमारिल भट्ट ने कहा, ईश्वर सत्य है, वेद प्रमाण है, क्योंकि बौद्ध धर्म में ईश्वर नहीं है एवं वेद की मान्यता नहीं है। तो ईश्वर सत्य है, वेद प्रमाण है, ये कहते हुए कुमारिल भट्ट पहाड़ से नीचे कूद गए एवं जीवित रहे। राजा प्रभावित हुआ, उसने हिंदू धर्म को अपनाया। हिंदू धर्म का वहां से पुनरुत्थान होने लगा। किंतु बाद में कुमारिल भट्ट को लगा, मैंने जो किया है लोग इसका भविष्य में दुरुपयोग न करें।
अर्थात ऐसा न हो कि लोग गुरु द्रोही बने। मैंने तो सही मंशा के साथ किया, लेकिन मेरी कोई नकल करेगा, ये गलत होगा। तो कुमारिल भट्ट ने निश्चय किया, मैं पश्चाताप करूंगा। उन्होंने तुषाग्नि जलाई, यानी वो तुष घास को जब जलाया जाता है, मंद मंद अग्नि निकलती, उस पर वो बैठ गए कि अपने को कष्ट देते हुए मैं प्राण त्याग करूंगा। उस समय शंकराचार्य आ रहे थे दिग्विजयी यात्रा में पूरे भारतवर्ष में। तो कुमारिल भट्ट ने मीमांसा दर्शन को स्थापित किया था। शंकराचार्य वेदांत का प्रतिपादन कर रहे थे, मीमांसा से भी आगे। तो लोगों ने उनको कहा कि सबसे बड़े आचार्य वर्तमान में कुमारिल भट्ट हैं, आप शास्त्रार्थ में उनको परास्त करें, हम आपको मान जाएंगे। खोजते खोजते शंकराचार्य पहुंचे जहां कुमारिल भट्ट तुषाग्नि पर बैठे हुए प्राण त्याग की व्यवस्था किए हुए थे। शंकराचार्य ने कहा, हम आपसे शास्त्रार्थ करने आए। कुमारिल भट्ट ने कहा, इस समय शास्त्रार्थ के लिए थोड़ी अव्यवस्था है, मेरा पट शिष्य है मंडन मिश्र, तो मंडन मिश्र को परास्त कर दो, उसकी हार में मैं अपनी हार स्वीकार कर दूंगा। तब शंकराचार्य जाकर मंडन मिश्र से शास्त्रार्थ किए। वो प्रसंग तो विश्व विख्यात है। एवं मंडन मिश्र जब परास्त हुए, वे शंकराचार्य के शिष्य बने एवं शंकराचार्य की ख्याति सर्वत्र फैली, जिससे धीरे धीरे वैदिक सनातन धर्म की प्रतिष्ठा पुनः संसार में, भारतवर्ष में स्थापित हुई।